रिष्टा बना पहली आई मौली की सहेली गनपती का त्योहार कुनाल नंदनी का प्यार भाई गनपती बपपा के इस महा उत्सब में सीरियल सिल्सिला में आये हैं ठेर सारे मह्मान उडान की चकोर, आज मौली और कुनाल के घर आई है गनपती बपपा के दर्शन लिने गनपती का उत्सब है, गनेश चतुर्थी का उत्सब आया है तो महा संगम तो बनता है तो इस बार इन लोग सिलसला के फैमिली ने यह महा संगम में रखा थे तो और चकोर ने आते ही देखी कैसे अपनी शातिर नजरों में कैद कर लिया कुनाल और नंदनी का दोस्ती से कुछ ज्यादा वाला रिष्टा यही तो परिशानी है जो सब को नजर आ रहा है वो मौली को क्यों नहीं नजर आ रहा देखिए कैसे कुनाल आज बन गए है फोटोग्राफर और खीच रहे हैं सबकी तस्वीरे लेकिन इनका कैमरा और दिल दोनों अटक गए हैं नंदनी पर सब के सामने लिए देखें हैं अपने खुलम कुला है सब के सामने लिए सेंटर में कड़ाओं कर दोनों आज गनपदी बपा से अपनी मुरादें में मांग रही हैं बपा के कान में कुछ कहकर जिसमें टोष्ट यह है कि दोनों की मुराद कुनाल बाबू ही है कि कुनाल और नंदनी की प्रेम लीला का टोष्ट तो चलता ही रहेगा अब घर आई मेहमान चकोर के लुक के बारे में भी कुछ बाते हो जाएं बहुत ही सुन्दर सा रेड ड्रेस है और विल वही नाइस दुपट्टा और एक्सेसराइज आरसेल्स वही सिंपली लाइक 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 इट यह जो है कडी वाले जुंकें चकोर बपा के दर्शन करके तो चली जाएंगी लेकिन अपने पीछे मौली के लिए एक सवाल छोड़ जाएंगी अब देखना ये है कि अपनी एक सहेली की बात सुनकर मौली कैसे अपनी बेस फ्रेंड नंदनी पर भरोसा कर पाएंगी यही होगी आगे की कहानी कुनाल और मौली के घर पे होगा सबसे बड़ा गने शुचसब के देवा आपके आने से मीरा और कुनाल का रिष्टा और भी गहरा हो जाएंगी बपा तुम्हारी मनों कामना जरूर पूरी करेंगे पुंबई से शुर्ती बढ़ जातिया किसा आज तक देवरो मिट जाएगा इस रिष्टी का निशान हमेशा के लिए बतल जाएगा मौली का चाहान